क्या किया मतलब आपने सेना को तोड़ दिया अल्मूस अपसे भी इशू पे आपने हमारी ज़त ने कि हमारी कैंटीन हमारी हर चीज की हर चीज हमारी काट ली थोड़े दिन में पैंशन भी काट होगे मैं जानता हूँ फौज को लगातार डीग्रेट कर रहे हैं फौज को लगातार इस्तिमाल कर रहे हैं फौज का इस्टेटिस आपने खराब कर दिया फौज को आपने पुलिस बना दिया और एक दिन आप लोगों की ऐसे ही मनसा रही तो फौज की पैंसिन बंद हो जाएगी हाँ जी पैंसिन ब सेना का इस्तमाल सेना के लिए के यह देश के लिए किये क्योंकि इस्तिती वो नहीं है कि आप सेना का इस्तमाल गल्यारों में कर रहे हो सेना का इस्तार आप सेलफी पॉइंट बनाने में कर रहे हो सेना का इस्तमाल आप चुनाव प्रचार में कर रहे हो सेना का इस्तमाल सेना का नाम आप खराब कर रहे हैं उसकी क्रेडिबिलिटी खराब हो जाएगी और दो इसके लोग भी बोलेंगे कि ये सेलफी पॉइंट पर एक जेस्यू जबान खड़ा है सरकार की नीचों का प्रचार कर रहा है यह पुलिस बनके रह जाएगी जैसे आज पुलिस की क्रेडिबिलिटी जीरो है उसके अंदर कोई भी हीरो हो सकता है लेगन यार पुलिस है छोड़ो यह किसी काम की नहीं है यह लूट खसोड करती है गुंड़नों का संरचन करती है नेताओं को पीछे बागती है आप फॉज को बनाना चाहते हो और यह स्टेटमेंट है आप एक टीवी चैनल के उपर भैस हो रही है और मेजर जनर्रेटाइड बिसमवर्द्याल है साब है मैं उनको सलूट करता हूं रच्छा बिसे जग्ये हैं उन्होंने क्या कहा है इन गलियारों में देश की गलियारो ही कर देगी वह सवाल पूछने लग जाएंगे जवान से जेसियों से जो भी उस सेल्फी पॉइंट पे खड़ा होगा वह में चला क्या जवाब देगा पहले उन्होंने जनर्र मलिक साब का हवाला दिया का फोजा का राजनीत कर्ण सुरू हो गया है वह इससे फोज का क्या चुट्टी जाता उसके साथ कोई प्रॉब्लम होती है सेना का अधिकारी चिट्टी लिके या फोन करें वहां का एस्पी या कोई भी उसकी सुनता नहीं है तो सेना के जबान के पीछे मत पड़ो सेना को डिगेड मत करो बैसे ही आपने अगनभी ला करके इसको तोड़ दि अब टीवी पे खुले हाम होने लगी है हर बंदा बोल ला है हर एक पदाधिकारी बोल ला है कि सेना यद यद उनके कहा है कि सेना को आप इतना ही सम्मान देश सकते हो तो आपका NSA National Security Advisor में एक Lieutenant General साब बैटा है वो साइड में बाकि उनके Chief हैं डिप्टी NSA कोई भी बड़े प को अनुसासन में बांद के रखा है माना कि सेना के अंदर अनुसासन है और सीनर अधिकारी आपकी बात को समझ रहे हो मानने इसका मतलब यह नहीं को उनके दिल की बात भी पूछी हो नहीं तो पाकिस्तान जैसा हाल हो जाएगा उन्होंने पाकिस्तान का भी जिक्र किया इस किसकी है उन्होंने काई जो रिटाइड हैं जो जनरल साब हैं या बड़े-बड़े सीनेर इदिकारी हैं उनको आप खुले मंच पर आ जाना चाहिए सरकार की इन नीक्यों का ब्रोध करना चाहिए जिससे के सैना का नुक्सान होता है यह सिर्फ पॉलिटिकल फायदा के लिए सैना का इस्तिमाल करना यह सरासर गलत है पहली बार इतना बड़ा प्रहार और यह आप देख सकते हैं एक टीवी डिबेट पर हो ला है अनोंने का है सैना को देश के गल्यारों में सैना का नाम मत उचाहो पॉलिटिकल लोग जूट बोलते हैं और किसी सैना के एक अधिकारी को गोल मोल स्टेटमेंट दिला देते हैं जो कि भ्रमित खुद भी होते हैं और लोगों को भ्रमित करते हैं यह उनकी मज़गूरी हो सकती है आज चिंता का बैसे हैं उनका डिबेट करना चिंता का बैसे नहीं चिंतन का बैसे है चिंतन का बैसे है और जो बड़े इस दिमाल करो उन्होंने का है किसी तरह सेल पीपरंट में जेशु जवान खड़े कर दे आ हुए बहुत सारी सिकूर्टी है बहुत सारे लोग चाहना के और पाकिस्तान के ऐसे एजन्ट या के सवाल पूछेंगे तमाम आपकी सिकूर्टी भी लीकोगी लेकिन आपने कुछ स ले तो यह सब गलत है उन्होंने का है आपने केंटीन फैसलिटी बंद कर दी अगन भी रियोजना लगा दी इसके साथ साथ आप पैंसन भी बंद करने का पूरा पूरा प्लान है सरया हम एक मेजर जनरल साब करें और बुलकल उनकी मंसा है वो देश हित्की बात कर रहे हैं स सब्द सामने सवाल खड़े करने पड़ेंगे नहीं है बे लगाम नेता अपने राजनीतिक साथने के लिए अपनी राजनीतिक अच्छा पूरी करने के लिए सेना के अंदर अनोंने घुस्तो गए हैं अब सेना को और खराब करेंगे जबके सेना के बारे में इनको रत्ती भर जानकारी नहीं रती भर भी जानकारी नहीं है एक सिपाई जितनी भी जानकारी नहीं रखता होगा एक नेता आप पूछ लीजिए कुछ भी नहीं पता लेकिने बड़ी-बड़ी बात हैं करकर के ये सैना का भट्टा गोल कर रहा है आप देख सकते हो कि सैना की ट्रेनिंग और मुराल पर क्या असर पड़ेगा इन सब चीजों का ये कोई ऐसी स्कीम है जहां सैना परचार कर रही है तो क्या सैना के परवार के लिए इससे कोई फायदा है नहीं है फिर काहे को फालतू में इतनी दुनिया है एक सुचालीस करोड घूम रही है और किसी को खड़ा कर लो जो भी ढोल बजबाना है बजबालो कम सकम सैना को तो बक्स तो ये सारी बात है इस वीडियो का थोड़ा अंस भी मैं आपको दिखाऊंगा कि उन्होंने कब कहा कैसे कहा और आप समझ सकते इसको पर जरूर कमेंट्स करना धने है